एक आईएस अब पढ़ाई हुई आसाद हेलो एंड वेलकम टू एक आईएस यूट्व चैनल दोस्तो मेरा नाम है सनोजदास अगर आप हमसे कॉंटेक्ट करना चाहते हैं तो इन सोज़र वीडियों के दोरा आप हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मैं इन सोज़र वीडियों पर एक्टिव रहता हूँ हमेशा नहीं बट सम टाइम दोस्तो आज की इस वीडियों में हम लोग जानेंगे पस्मीना सॉल के बारे में अगर आप लोगों ने रेगुलरली बैसिस पर करेंट अफेर को फोलो करते हैं न्यूज पेपर को तो पस्मीना सॉल आप लोगों ने सुने होंगे ठीक है तो दोस्तो बात करते हैं पस्मीना सॉल आकर न्यूज में क्यों है तो दोस्तो हाल ही में ठीक है सीमा सुल का दिकारियों ने पस्मीना सॉल में सहतोस नामा ठीक है गाड के बालों की उपस्थिती में सिकायत दर्ज किया है ठीक है ये सहतोस जो है न वो भी एक तरह का गाड है ठीक है उनसे भी उन निकाला जाता है और ये इसमें मिलावट पाया गया है किसमें तो पसमीना सौल में मिलावट पाया गया है जिसके करण लोगों ने सिकायत किय जो उनके कई निर्यात खेपों में लुप्त प्राया तीबती म्रीगों से प्राप्त किया जाता है तो इसी कारण नियुज में ये पस्मिना सौल बना हुआ है नौ बात करते हैं दोस्तों कि पस्मिना है क्या अब फिगर में देख पा रहे हूँगे दोस्तों पस्मिना जेग्राफिकल इंडिकेशन पस्मिना एक भोगोलिक संकेत प्रमानित ओन है जिसकी उत्पती भारत के कसमीर चयत्र से हुई है कहां से तो कसमीर चयत्र से तो एरिया आपको पता होनी चाहिए दोस्तो मूल रूप से कस्मेरी लोगों ने सरदियों के मौसम में खुद को गरम रखनी के लिए पस्मीना सौल का इस्तुमाल करते थे बट बाद में उनको बैपार में कनवर्ट हो गया ठीक है और एक काफी परसीद हो गया है पस्मीना सौल ठीक है बुनाई योग यह फाइबर बुन है इसका अब पस्मीना का ओर्थ ठीक है नो दोस्तो पस्मीना सौल उनकी अच्छी गुनबत्ता और एक टुकड़ा बनाने में सामिल कड़ी मेहनत के कारण बहुत महंगे हैं ठीक है तो एक टुकड़ा बनाने में काफी महंगे लगते हैं का इसलिए काफी महत्पूर्ण हो जाता है और काफी महंगा हो जाता है ठीक है नौ दोस्तों बात करें तो एक पसमीना सौल बुनाई में ठीक है लगभग 72 घंटा या उससे अधीक समय भी लगता है ठीक है तो इसी कारण इसका जो किम्मा थे दोस्तों वो मार्केट में ज्या ठीक है ठीक है नो दोस्तों बात करें सौर्स की ठीक है तो पसमीना सौल बुनाई में इस्तमाल होने वाले उन ठीक है लद्धाक में पालतू चंग ठांगी बक्रियों ठीक है क्रिपा हिरकत से प्राप्त की जाते है तो कौन सी बक्रियों से दोस्तों तो चंग ठांगी ठीक हिर कस दोस्तों इसका फाइबर प्रोसेसिंग के बारे में जानेगा है तो कच्छे पस्म को लद्दाक के चंगपा जंजाती दोरा काटा जाता है दोस्तों चंगपा यह काफी इंपोरेंट hybrid कम्यूंटी इसके बारे में आपको पता होनी चाहिए इससे related question भी आ चुका है UPSC exam में वो हम last में discuss करेंगे ठीक है तो जो चंग थांगी बक्रियों को पालते हैं तो दोस्तों ये जो चंग ये होता है ना चंग पा ट्राइवल लोग ये एक चंग थांगी नामक बक्रियों को पालते हैं और उसी से बनता है ये fiber और फिर फाइबर से solve बनता है ठीक है दोस्तों चंग पा सेमी नॉमेडी कम्यूटी है जो चंग थांग जो लद्दाग एंड तीबेत ओटोनमस रीजन के छेत्र में फैला हुआ है ठीक है या बोल सकते हैं लद्दाग के अने छेत्रों में निवास करते हैं तो कहां पर रहते हैं आपको पता चल गया होगा ये कम्यूटी के लोग दोस्तों बात करें दुहजर एक तक ठीक है सेड्यूल ट्राइब अंडर दा इंडियन गवर्मेंट रेजर्वेशन प्रोग्राम अफ एफर्मेटिव एक्शन के रूप में बर्गरीत किया गया था इस एरिया को हां फिर दोस्तों बात करते हैं तो कस्मेरी बुनकर कच्चा पस्म बिचोलियों से खरीते हैं ठीक है जो बुनकर होते हैं वो बिचोलियों से खरीता है डारेक्ट वो उनसे नहीं खरीता है जो कि जंचातियों से नहीं खरीता है ट्रैबल लोगों से ठीक है जो चंगपा ज जाती हूए और कस्मेरी के बीच एक मात्र संपर्क लिंक है कौन है तो ये बिचोलियों लोग थік है इसी से खरीदता है यो बुनकर लोग और फिर वो लोग बुनकर उसे एक सुल में कनव रोट करता है और फिर उसे मार्केट में सेल करता है तो फिर पे जो फाइबर है ठीक है फाइबर में कंगी करते हैं और उसे सुन्धरता के अनुसार अलग करते हैं ठीक है क्योंकि उसमें अलग-अलग कलर वगरा डाला जाता है ठीक है उसे अलग किया जाता है फिर इसे हाँ से काता जाता है ठीक है और फिर इसे ताना वाना में अस्थापित किया जाता है और हत करगा पर रखा जाता है कहां पर रखा जाता है दोस्तों तो हैंड लूम पर नो दोस्तों फिर यार्ण को हाथ से बुना जाता है ठीक हाथ से बुना जाता है ध्यान दीजी का कोई मसीन से नहीं बुना जाता है इसे हाथ से बुना जाता है औ दोस्तो पस्मीना सॉल बुनाई की यह कला कस्मीर में एक प्रंपरा की रूप में पिड़ी दर पिड़ी चली आ रही है ठीक है तो बरसव से चली आ रही है तो काफी फेमा से है पस्मीना सॉल आ कश्मीर में ठीक है नौ दोस्तों बात करें सिगनिफिकेंस की तो पस्मीना पूरी दुनिया में बहतरिन और उचितम गुनवत्ता वाले ओन में से एक है पूरी दुनिया में नमबर वन है दोस्तों पस्मीना सौल ने दुनिया भर के लोगों का ध्यान अकरसित किया और इसलिए यह पूरी दुनिया में सबसे अधीक मांग बाले सौल में से एक बन गया ठीक है तो आप इसे मतलब आप एक लगा सकते हैं ठीक है इमेजिन कर सकते हैं कि कितना इंपोर्टेंट हो गया यह सौल ठीक है दस्तो इसकी उच्च मांग से अस्थानिय अर्थव्यवस्ता को भी बढ़ा हुआ दिया गया है ठीक है तो आप सोच सकते हैं अगर इतना मेहिंगा साल अगर वीक रहा है तो वहां का जो ठीक है अर्थव्यवस्ता को क्या वुष्ट मिला हुआ हम तो कापी योगदान है कंट्रिविशन है ठीक है अर्थव्यवस्ता में नौ दोस्तो बात करें तो कंशर्ण की तो सिमीत उपलाबता और उच किमतों के कारण पसमीना में भेड के उन अल्ट्रा फाइन मेरिनो उनकी मिलावत मिरमाता दौरा एक आम बात हो गई तो क्या हुआ न अब उसमें भेड की उन और अल्ट्रा फाइन जैसे मेरिनो की मिलावत की जाती थी ठीक है क्योंकि दोस्तो आपको पता ही होगा कि अगर जिसका प्रोडक्शन बढ़ जाता है तो उसकी खफ़त भी ज़्यादा होने लगता है न दोस्तो 2019 में भारतिय मानक ब्यूरो ठीक है B.I.S. Bureau of Indian Standards ने पसमिना उत्पादों की सुद्धा को प्रमानित करने के लिए उनका पहचान अंकन और लेवलिंग के लिए एक भारतिय मानक प्रकासित किया था तो किसके एक मार्किंग और लेवलिंग किया गय था कि पसमिना सॉल को कैई से एक टेस्ट किया जा ठीक एक कौल्टी चेक कर बना दिया था कि अगर यह सब का यह फुल्फिल होता है क्रिटिरिया तो फिरिए सही है पसमिना सोल वो क्रिटरिया क्या है दोस्तों हम बात करते हैं तो जिए ऑनड़ीट परसेंन सुध्ध परसम से बना होना चाहिए टीक है तोह परसम से बना होना चाहिए शिकंड बात किया गया है कि यह आ घूक्मार ंसुखमता वह सॉलल माइक्रोन तक होनी चाहिए ठीक है तरड बात करें दोस्तों तो सॉल को कस्मीर के अस्थानी कारीगर दोरा हां से बुना जाना चाहिए वहीं का जो अस्थानी कारीगर है ना उनी कहां से बुना हुआ होना चाहिए ना कि किसी मसीन या किसी और लोगों दोरा क्योंकि व वह आर्ट है थीक है वह लोग अलग तरह से उसको design करते हैं लाज्ट जो हैं दोस्तों criteria वह धागे को केवल हाँ से काता जाना चाहिए थीक है तो जागा होता है नको केवल हाँ से ही काता जाता है और यह कुछ criteria है ठीक है उसका quality चेक करने के लिए दोस्तों आपको सहतोस के बारे मैं already बात कर चुका हूं तो अब जानते हैं कि सहतोस है क्या केंच तो दोस्तों सहतोस तीबहती मिरक से प्राप्त महीन affect understood neighbourhood च्छी Fat खुलब हैं जिसी अस्थानी रूप के रूप में जाना चाता है कि кा प्र लिए ये मगे की रूप में चौंग थां पताब के उत्री भागों में रहने वाली परजाती है ठीक है एक परजाती है उसी से ये फाइफर निकाला जाता है ठीक है दोस्तों International Union of Conservation of Nature IUCN की Red List के अनुसार चीरू को Near Threated की रूप में Classified किया गया है तो ये काफी मतलब ये हो चुका है दोस्तों लुप्त हो रहा है तो इसे Near Threated की रूप में Classified किया गया है ठीक है दोस्तों चुकिवे उचस्तर की चिकनाई और गर्मी परदान करते हैं सहतोस सौल एक अतिधिक महंगी बस्तु बन गई थी उस समय ठीक है तो ये भी important था दोस्तों उसके बाद इसका alternative आप बोड़ सकते हैं कि पस्मीना है ठीक है तो पहले सहतोस ही उप्योग किया जाता था फिर पस्मीना आ गया दोस्तों unfortunately क्या हुआ कि जानवरों के बैफसाइक सिकार के कारण उनकी अबादी में ड्रमेटिकली रूप से गिरावट आ गई ओविसलिए होना ही था दोस्तों अगर आप किसी के उपर dependent हो जाते हैं तो उसका जो है गिरावट तो उसका अबादी का गिरावट तो होगा ही होगा नो दोस्तों बन जीवों और बनस्वातियों ठीक है CITES conservation of international trade in endangered species of wild fauna and flora ठीक है कि लुपता प्राय ठीक है प्रजातियों में अंतराष्ट बेपार पर conservation में 1989 में तिबबत म्रेग सामिल था ठीक है ये तिबबत म्रेग जो है ना प्रजाति ये भी सामिल था ठीक है य इसके कारण सहतों सॉल और स्कॉर्प की बिक्री और बेपार पर परतिवंद लगा दिया गया था ठीक है तो इसके बाद 1979 के बाद इस पर रोक लगा दिया गया था कि ना ही सॉल बनेगा और नहीं इस पर इसी कार किया जाएगा इन परजातियों को ठीक है तो आई होब कि आपको पूरी ये तो पता चल गया होगा पश्मीना सॉल के बारे में आपको मैं बताया हूँ कि एक क्वेस्टन भी इससे आया हुआ है ठीक है यूपीसी तो यूपीसी 2014 के प्रिलियम में पूछा गया था एक क्वेस्टन कि विट रिफ्रेंश टू ठीक है चंगपा कम्मिटी ओफ इंडिया कंसीडर दा फॉल्विंग स्टेट्मेंट तो तीन स्टेट्मेंट दिया हुआ है चंगपा कम्मिटी के बारे में पूछ रहा हैं तो फर् है दोस्तों कि यहां पर चार मिल जाता है आपको स्टेट्मेंट ठीक है और आपको पता चल गया होगा यह पूरा वीडियो में मैं अल्ड़ी बता चुका हूँ ठीक है चंगपा के बारे मैं अल्ड़ी बताया हूँ तो आपको पता चली गया होगा कि इसका एंसर क्या है तो फटा फटा आप कमेंट सेक्शन में एंसर को पुट किजिए ठीक है और इसी के साथ इस वीडियो को इंट करते हैं मिलते हैं किसी उर वीडियो में किसी नए टोपिक क साथ तब तक के लिए मुझे दीजी इजाज़त टेक केर और बाए दोस्तों इस वीडियो के बारे में आपका क्या राय है कृप्या कमेंट्स सेक्शन में बताएं